कि शर्म तो नहीं लागतना तनकी अरे चल दिल दिचला सरम कहक लागए बताव सरम कहक लागए कहे का सरम लागए हाँ हद होई का दूइठों कदेल हमका लदाय उपर से दूइधरा गोहू लदाय अब बार फेरत चली जाए रही जैसे लागए कि कौनो इस्वारिया राय हिर किसानी की काम आय ते तमासा बनाए लिए का लिए काम हो चाहा जाए जाओ नी बताव कदेल भागए लागए लवा गादाय जल्दी जल्दी आरे हावलियां और मैं सुनता आ है लेदेख देखा जाटपकड़े का बतावार तुम चार पाहियों से बेकार ह्या करो तो अपने उपर वा तो खुश रहा बे अधर आई दर्ण आई खेतवा तो आई गई गई तो अधेश के खनून तो बघर भाई कर बाई तो नहीं बोले आप खेतवा पहुंके खनून बघर यहां सारा रस्ता के मतलब खीव निकार देया आमरे नूपर दाई धरा के एड गदेल साड़े तीन धरा के एक गदेल केतना भाई शा धरा दूधार गोहूं एक मन एक मन के बोजह लाई किया और पाइदर आयो कहा तमे थाकी तो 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 अब मरू परवा चारज में उट हो का तो अरे नहीं और अरवन तो यह मन आवन घोड़ा ही घोड़ा ही अ हद दिक खार आप कई दिया बता आवा नाई का हाथ करड़ा है कहें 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 कारे समाज मन आवाए जोता हूं भाई डाइम तो लगबाई करी चालिया ता सुवेरे संजह होगा तो सबकार लाग की नाई है नाउत का हम लाग के चलीगा मना वहाख खाट शीटा है धाई भी गाह के हष्चा ने खात चीटे कहा अब वहाय कुछ समझ मैंने आवा थे झाओ छुरह थे तो महों तो खाते हाँ न एका का महीं अकेल खात कहा रवाध म्हाएं गोरुध। गोरू पाली थी तो कि पाईस वा था तो मिला खावाओ प्याओ बेच अप तुमाहीं तो पाईस वाले है अरे अतना आइसकर जतना की चल जाए बड़ा तुमाहीं करा उता चल आच्छा बखाई तो ना करा हमसे अरुटा जाए लागा थे का बखाए बेग पकल लिया महीं मौर फैसन कम हो जाई भाईय को लाई लिया मैं गरू हो जाए मोंसे ना चल पाई तो मोर गोड़ा इसे ना वात ओ तो का करी यार संगताय तो दीहार अस्तम कहूं कि हां ले बई संगताय ले तो औरे गोड मा बाव पकड़े हैं और तो बाव कर दो ना बाव खाए तो अरे यार आइसा कहे बोलते हैं हो मा अई चाथे का बाव कहन आई ची दोई-दोई-दोई-गदेल का खपड़ा पर लाथ के हम लाइके चली शरम केदे़ भाईया अरे अगर ध्यान से करत दोए तो तो समझे बदेशा अब तुम्हारत गदेले कोने बिलायत कि गदेल नहीं यार उमा सरम लिहाज करा है का है जेके गदेल आयरात माना उही अकेल की पूरी जिम्मेदारी ही का कि आदमें पाइदा करे तो ही खपड़ी पलात की चली मेरारू का करें ते सेवत पाली थी तो चिनन चटेमन का तो चि करें नहीं खाय कोई साप साप बतावा नीक नोहर का है नीक नोहर तुम नहीं जनता का आय नीक नोहर नहीं जनता का आरे गुलगुला पुवा पकवडी सकवडी का सभी आय नीक नोहर आजे कुणमूंद नी भाई ही है आजे कुणमूंदा गा है जम्मा नहीं कि ऐसी आई आजसोंवे़े शहायne ना कुलमूधत कि जहाया देस की चचेटे साह का रहे मिला कई जाधा है कशेगारा यहां बैक्टेटे के श हुख देस कहोत करें! जुँआज तुम का बतावै लगता अपने आपके देखा थे समझे कमेंटों नहीं करता हैं कि गलत आये तो यहां आ रहे समझा छाही हुआ थे नहीं करता हैं कि क्या कुमेंट करॲब्र जो यहां कि पढ़े वाले grandi भूलूल के comment कही दे करा यार, मेरार हमार गुस्तान जासी तुम comment नहीं करते हैं, आरे भाईया अंसे ना बतावा हम से बात करा हम तुमका जवाब के सवाल दे ही ना हम अनपढ़ ही लिखे हमका बतावा, तो का हम अनपढ़ आदमी हैं ना, तब इंके तुम भाईयां से शाल के लिए सिप हसने के लिए comedy बनाते हैं, बाकी हकीकत से इसका कोई लेना देना नहीं है, और आज हम लोगों का जो है गेहूं, मतलब एकदम समापती की ओर है, कहने को मतलब लास्ट दिन है, मतलब लास्ट दिन है, बहुँ बराह सब कुछ हो गया है, अब बस धर में बैटक और भाईयों, आप लोगों से मतलब ये गुजारिस है कि अगर मालिया कोई सुबकार हो रहा है, तो उस दिन मतलब जो है, घर में मतलब सामनजस्ता बना के रखें, मतलब किसी परकार का वाद भीवाद ना करें, जिससे आदमी का मन विचलित हो जाए, जो काम करने के लिए जा रहा है, उसमें उसका फोकस घर जाए, मतलब बूढ़े जो होते हैं, पुराने समय वाले बूढ़े लोग कहेंगे, कि जिस दिन कोई भी अच्छा सुबकार हो तो लड़ाई जगडा, मतलब कदा पी न करें, तो अच्छा सुब होता है, अब हम लोग तो नए-नए हैं, और आशा करते हैं, कि हमारी लोगों की जो कमेड़ी है, पति-पति की, आप लोगों को पसंद आ रहे होगी, अगर पसंद आ रहे है, तो एक प्यारा सा कमेंड करिएगा, जै हिंद वन्दे मात्राम!